हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel G O V T यानी Government jobs 4u में आज का वीडियो सरकारी नौकरी से संबंधित है और नॉन टीचिंग वैकेंसी से संबंधित है। इस वीडियो में 64 पदों के बारे में बताने वाला हूं और यह जो 64 पद हैं नॉन टीचिंग के लिए हैं और एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना अभी शुरू नहीं हुआ है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना कब से शुरू होगा इसके बारे में डिटेल जानकारी नीचे हम बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं इसमें जो विभिन्न पद हैं सभी पद के बारे में। तो senior assistant electrical sorry senior assistant electronics में 14 पद हैं, सीनियर असिस्टेंट ऑपरेशंस में 2 पद हैं, सीनियर असिस्टेंट अकाउंट्स में 5 पद हैं और सीनियर असिस्टेंट फायर सर्विस में 43 पद यानी 43 पद जिसको हम 43 पद कहते हैं। टोटल 43 पद पे आवेदन आमंत्रित हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कब से शुरू होगा यह डिटेल जानकारी अभी मैं नीचे बताऊंगा। यहाँ पे पोस्ट कोड दिया है, यहाँ पे रिक्वायरमेंट यानी फंक्शनल रिक्वायरमेंट जिसमें आपको दिखाई दे रहा होगा क्या रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे अदर डिटेल जानकारी दी गई है। तो फंक्शनल रिक्वायरमेंट में S, S T, R W, M F, W require है। यहाँ पे जो बैच मार्किंग यानी डिसेबिलिटी कैटेगरी के लिए डिटेल जानकारी दी गई है। यह जो डिटेल जानकारी है आप तो देख ही रहे हैं। यहाँ पे जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 10 जनवरी 2024 से शुरू होगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि 10 फरवरी 2024 तक है। इस पद के लिए जो टेंटेटिव डेट एग्जामिनेशन की है तो आपको वेबसाइट पर जाकर प्राप्त करना है। सीनियर असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स में 36,000 से लेकर 1,10,000 रुपये पर मंथ सैलरी है। सीनियर असिस्टेंट ऑपरेशंस में भी सैलरी सेम है। सीनियर असिस्टेंट अकाउंट्स में भी सैलरी सेम है। जूनियर असिस्टेंट फायर सर्विस में सैलरी है 31,000 से लेकर 92,000 रुपये पर मंथ। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट 18 से 30 साल है और एज कैलकुलेशन जो है 30 दिसंबर 2023 तक ही करना है। ओबीसी कैटेगरी में 3 साल की छूट है, एससी एसटी में 5 साल की एज लिमिट में छूट है और अदर कैटेगरी में एज लिमिट अप्लीकेबल है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो 10वीं क्लास पास के बाद 3 ईयर का रेगुलर डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग या ऑटोमोबाइल या फायर या, अ, फायर और साथ में यानी पास मार्क हैं, ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो 12वीं क्लास आप पास आउट हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस होना कंपलसरी है तो इसलिए ड्राइविंग लाइसेंस हो, हो, आपके पास हो तभी अप्लाई करें। इसके अलावा फिजिकल फिटनेस भी है तो यह फिजिकल फिटनेस भी डिटेल जानकारी आप देख सकते हैं। Senior professional sorry selection process की बात करें और सिलेबस की बात करें तो जूनियर असिस्टेंट फायर सर्विस के लिए दो घंटे का आपका पेपर है और मिनिमम पासिंग मार्क पचास परसेंट रखी गई है और S C S T category के लिए चालीस परसेंट है। लेकिन एक बात को हमेशा ध्यान रखना है आपको कि जो पचास परसेंट रखी जाती है, लेकिन टॉप फिफ्टीन ही टॉप से सेलेक्ट की जाती है। पोस्ट जो पोस्ट है उससे जो है कि वन थ्री का रेशियो चलता है, लेकिन हम मानकर चलते हैं वन सिक्स का, यानी एक पद पर सिक्स कैंडिडेट को सिलेक्शन की जाती है। तो इस तरह से यह डिटेल जानकारी है। यहाँ पे जो है डिटेल जानकारी दिया है कि रनिंग है, उसके बाद से रोप पोल्स ये सब हैं और इसका कितना परसेंटेज है, यह सब डिटेल जानकारी आप देख सकते हैं। इस तरह से सभी पद वाइज डिटेल जानकारी दी गई है। यह सब डिटेल जानकारी है जो यह जो पद है इस पद के अनुसार डिटेल जानकारी है। सीनियर असिस्टेंट ऑपरेशंस के लिए जो क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएट और साथ में L M B licence, diploma in management will be prefer हैं और टू ईयर का एक्सपीरियंस होनी चाहिए। इस पद के लिए भी सिलेक्शन प्रोसेस दी गई है। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जो अप्लीकेशन फ़ीस है एक हज़ार रुपया अप्लीकेशन फ़ीस है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, और other female candidate, S C S T, ex serviceman candidate के लिए कोई भी अप्लीकेशन शुल्क नहीं लग रहा है। अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का डेट तो मैं बता ही दिया हूँ, एक बार रिपीट कर देता हूँ कि अप्लीकेशन शुल्क भी जमा करने की अंतिम तिथि 10 फरवरी 2024 तक है और 10 जनवरी 2024 से लेकर 10 फरवरी 2024 तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं और अप्लीकेशन शुल्क जमा कर सकते हैं। अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको जाना है वेबसाइट पर, वेबसाइट पर जाना है, वहाँ से अप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। और मैं बता दूं कि अप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए जो वेबसाइट है वो कौन सा वेबसाइट है और कहाँ पे आवेदन आमंत्रित है, तो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण में आवेदन आमंत्रित किया गया है और यहीं पे आवेदन आमंत्रित हैं। यह वैकेंसी हमें जो लगा सरकारी नौकरी से जैसा लगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ सरकारी नौकरी है। <coughs> सॉरी, अदरवाइज आप पढ़कर देख सकते हैं कि यह नौकरी सरकारी है या नहीं है, बट हमें ऐसा लग रहा है कि यह सरकारी नौकरी है, तो आप पढ़कर जरूर चेक कर लें। और इसी तरह का अपडेट और नई वीडियो की।